शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN NEWS को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। राज्य सरकार के निर्देशों के अनुसार काटोल डेपो से छह यात्री बसों को रेड जोन तक कंटेनमेंट नियंत्रण को छोड़कर आंतरिक क्षेत्र में शुरू की गई है। ऐसी जानकारी डेपो के मैनेजर डीएम रंगारी ने दी है। 22 मई से काटोल कलमेश्वर, काटोल सावरगांव, काटोल नरखेड़, काटोल भारसिंगी, काटोल भिष्णूर और काटोल सावरगांव इन मार्गों पर काटोल डिपो से कुछ छह यात्री बस सेवाएं शुरू की गई है। कोविड 19 के संक्रमण को रोकने के लिए दिए गए नियमों का पालन करने वाले ही बस में यात्रा कर पाएंगे, ऐसी जानकारी डिपो मैनेजर द्वारा दी गई है। इस तरह ये छह यात्री बसें अपने मार्ग पर प्रत्येक तीन चक्कर लगाएगी और प्रत्येक बस में केवल 21 या 22 यात्री सफर कर सकेंगे। यह जानकारी राजेश दासेवार, सहायक यातायात अधीक्षक काटोल डिपो ने दी है। काटोल कोंढाली बस सेवा शुरू करने के विषय में पूछने पर बताया कि इसके अलावा आपदा प्रबंधन अधिकारी और तहसीलदार अजय चरडे के आदेश से काटोल कोंडाली बस सेवा को अस्थायी रूप से बंद कर दिया गया। आदेश मिलने पर काटोल कोंडाली बस सेवा भी शुरू की जा सकती है।